डील को डिले करने का मतलब है डील को मैच्योर होने से रोक देना। वो यूपी में कहावत बोलते हैं कि भाई बाजार उठ गया ना फिर पता नहीं लगेगा कब। तीन चीजें, ड्रीम, डिजायर, डेस्टिनी। और ये दुनिया का सबसे गलत सिद्धांत है कि one is to one sales ratio कभी नहीं होती। Sales funnel जिन लोगों ने ड्राफ्ट कर लिया ना अपने लिए और इसको सिर्फ फॉलो किया, तो बिलीव मी कि आपकी जो लीड्स हैं उस लीड का conversion 20 से 30% बढ़ जाएगा बिना एक्स्ट्रा एफर्ट किए। जो लीड्स आपके पास ऑलरेडी हैं केवल उसको sales funnel में डाल देना है। और sales funnel में सबसे पहला जो है top of the funnel, second middle of the funnel और third lower of the funnel. तो टॉप ऑफ द funnel हमें क्या बताता है कि आपके पास ना लीड इनिशियली आई है, या तो कंपनी से आई है, आपने जनरेट की है, जस्ट डायल से आई है, इंडिया मार्ट से आई है, रेफरेंसेस से आई है। लेकिन एक मैं नया फार्मूला देता हूं। प्रकृति का एक नियम है कि अगर खटखटाओगे तो जरूर खुलेगा। प्रॉब्लम क्या है, एज ए इंडियन हम रेफरेंसेस नहीं मांगते। Germans are very intelligent and sharp minded to ask for references. Germans बहुत रेफरेंस मांगते हैं। दूसरा, all the modern trade are asking for references. वो प्रोडक्ट बाद में देंगे, रेफरेंस पहले मांग रहे हैं। ओला, उबर, जोमेटो, कोई भी कंपनी, पहली राइड लो पचास रुपए फ्री, या किसी को रेफर करो तो आपकी अगली राइड में पचास रुपए फ्री। तो पहली डील पर वो रेफरेंस मांग रहे हैं, हम तो उनसे मांग रहे हैं जिनके साथ हम बिजनेस कर रहे हैं। Ask for the reference for any city. अब आप कहोगे मुझे क्या फायदा है यार, मैं तो जयपुर कर रहा हूं, मुझे रेफरेंस दे दिया बिहार का, तो बिहार वाला भी तो कोई रेफरेंस मांग रहा होगा, उसको जम्मू का मिल सकता है, जम्मू वाले को राजस्थान का मिल सकता है, राजस्थान वाले को पंजाब का मिल सकता है। तो एक कम्युनिटी में किसी भी स्टेट का रेफरेंस आए, वो रेफरेंस उठा के अपनी टीम को शेयर कर दो और you again ask for reference. अब आपका जो टेरिटरी है ना, वो टेरिटरी क्या है, पूरी इंडिया है। जब आप एक कम्युनिटी है, जब आप एक ऑर्गेनाइजेशन है, तो ऑर्गेनाइजेशन मतलब परिवार है, तो परिवार में मुखिया का नाम चलता है। तो जब मुखिया ऑल इंडिया काम कर रहा है तो वो लीड आपके लिए मुखिया की तरह से ऑल इंडिया ही काम करेगी। लेकिन उसमें उसका आपका क्या फायदा, प्रश्न तो ये उठता है ना। मैंने राजस्थान की लीड थी मेरे पास तो मुझे फायदा होगा, पंजाब की लेके मुझे क्या फायदा? पंजाब की लीड लेके आपको एक फायदा ये कि आप इनसे लेने के हकदार हैं, फाइन। तो आस्क फॉर रेफरेंसेस, हमें करना क्या है, रेफरेंसेस पांच मांगने हैं। हम कहते हैं ना भाई साहब को रेफरेंस देना, तो वो सोच समझ के एक दे देता है। आप पांच मांगो तो वो कोशिश में दो तीन जरूर दे देगा। बिलीव मी, ये प्रैक्टिकल है। मेरी आदत है, मैं को सर पांच रेफरेंसेस दे दो बढ़िया से, सबसे कहता हूं पांच रेफरेंस दे दो। और लिखता कैसे हूं, पांचवा तो ये हो गया, चौथा, तीसरा, दूसरा, पहला, एक दो तीन चार पांच नहीं, पांच चार तीन दो एक। 99% केसेस में लोग दो तीन चार दे देते हैं, जिसका एक भी होता है और दूसरा ढूंढता है कि और दूसरा कौन सा और दूं। सर पांच, पांच भी लोग नहीं है क्या आपके लिंक में? मतलब मजाक मजाक में भी कड़वी बात बोल दो, अरे नहीं मेरे लिंक में तो सैकड़ों लोग हैं, लो लिखो, जबरदस्ती निकाल देगा वो। तो आस्क फॉर रेफरेंस, पांच रेफरेंसेस जरूर मांगो। अब करना क्या है, इनिशियल फेज पर ना आपके पास पोटेंशियल लीड्स होती हैं जो टॉप पर होती हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा लीड को जब हम फिल्टर करते हैं ना तो हंड्रेड परसेंट मैच्योरिटी कभी नहीं होती।
और ये दुनिया का सबसे गलत सिद्धांत है कि one one is to one sales ratio कभी नहीं होती। ये थ्योरेटिकल है, बुक्स का कंटेंट है। तो रेशो क्या है? आपको केवल ये आइडेंटिफाई करना है कि एक्चुअल में उसको नीड है या नहीं। अगर नीड है तो वो डील करेगा, चाहे वो बंदा कोई भी हो, प्राइस वाला, क्वालिटी वाला या ब्रांड वाला, ठीक है, या वो कोई सा भी हो, प्रॉफिटेबल पर, टर्नओवर पर या रिलेशनशिप पर। अगर रिलेशनशिप वाला है तो उस रिलेशन डेवलप करो। और ज्यादातर बड़ी कंपनीज के sales एग्जीक्यूटिव मल्टीपल टाइम एक ही बंदे के पास जाते हैं। आपने कई बार ऐसा भी देखा होगा, कई काउंटर से बोलते हैं, अरे ऑर्डर नहीं दिया तो तुम तो शक्ल दिखाने भी नहीं आए। कभी सुना है डायलॉग किसी और को देते हुए भी? इसका मतलब वो बंदा रिलेशन बिल्डिंग पर काम करता है, उसको रोज शक्ल दिख जानी चाहिए हफ्ते दो हफ्ते में एक बार। हेलो हाय हो जानी चाहिए, गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग हो जानी चाहिए, व्हाट्सएप हो जाना चाहिए, जर्नल कॉल हो जानी चाहिए, Holi Diwali new year wish हो जाना चाहिए। तो ब्रांड रिकॉल करता है माइंड में कि हाँ यार ये काम की लीड हो सकती है। आपको क्या करनी है? अवेयरनेस फैलानी है। अब अवेयरनेस का मतलब कुछ लोग पता है क्या गड़बड़ करते हैं, एक साथ पंद्रह बीस इमेजेस भेज देते हैं। थोड़ा थोड़ा इंफॉर्मेशन शेयर करनी है, व्हाट्सएप के माध्यम से, आईवीआर कॉल के माध्यम से, या आप तो व्हाट्सएप ही कर सकते हैं, मेल के माध्यम से। फाइन, रेगुलर इंफॉर्मेशन शेयर करते रहें जो भी पोटेंशियल लीड आपके पास है। एक बात और, तीन चीजें, dream, desire, destiny. Dream, desire, number one dream, number one, number two desire, number three destiny. देखो ड्रीम का मतलब होता है कि वो चीज सोच रहा है, सपने में है उसके। कई बार आपने देखा होगा कि कोई बात आप सोच रहे हो और फेसबुक खोलते हैं, उसी तरह की क्रिएटिव और उस तरह की एड आने लग जाती है। या एक बार आपने सोशल मीडिया पर कुछ भी सर्च किया तो उसी तरह की इंफॉर्मेशन आपके सामने आएगी। यस और नो? यस। अगर उसी तरह की इंफॉर्मेशन आ रही है, इसका मतलब एल्गोरिदम में कोई ना कोई इस तरह की प्लानिंग है कि आप जिस तरह का कंटेंट सर्च कर रहे हैं वही कंटेंट आपको दिखाई दे रहा है। मतलब वो जानता है कि आपका टेस्ट एंड प्रेफरेंस क्या है। अगर एक व्यक्ति ने एक बार लीड डाली है आपकी कंपनी में तो इसका मतलब वो उस तरह के प्रोडक्ट या इंफॉर्मेशन को लेना चाहता है। जब आप रेगुलर डालते रहते हैं तो उसके माइंड में ब्रांड रिकॉल होता रहता है, और जब ब्रांड रिकॉल होता है तो सबसे पहले वो उसको कॉल करता है जो सबसे ज्यादा क्लोज रहता है। यस और नो? आप चाहो तो एक ट्रायल कर लेना, आप कोई वैष्णो देवी का या कहीं का भी कोई एक प्लान बना के मन में चार पांच टूर एंड ट्रैवल वालों को डाल देना, उनमें से तीन तो ऐसे ढीले होंगे कि आपको प्रपोजल ही दो तीन दिन बाद भेजेंगे, हाँ हाँ भेजता हूं अभी रास्ते में हूं। लेकिन कुछ ऐसे होंगे जो इंस्टेंट आपको प्रपोजल भेज देंगे, लेकिन कुछ ऐसे होंगे प्रपोजल भेजने के बाद फॉलो अप भी करेंगे। और एक महीने बाद अगर आपका जाने का प्लान बन जाए, सबसे पहले आप किसको पता कॉल करेंगे? जिसने फॉलो अप किया हुआ है आपका, खाली प्रपोजल डाल के छोड़ नहीं दिया। जब एज ए यूजर ध्यान रखिएगा, जब एज अ यूजर आपका माइंडसेट सबसे पहले उसको पकड़ रहा है जो आपको राइट तरीके से फॉलो अप कर रहा है। फॉलो अप की एक तरीका है कि आप किस तरीके से फॉलो करेंगे। सबसे पहले information as soon as possible उस तक पहुंचाएँ। हम लोग कहते हैं ना, हाँ मैं अभी रास्ते में हूं, भेजता हूं, तो रोक लो ना, काम के रास्ते में ही तो हो। अगर आप सुबह दस बजे से छह बजे तक काम कर रहे हो, आठ बजे तक काम कर रहे हो, तो काम के रास्ते में ही तो हो। तो जो रोक के किया वो भी तो काम ही है। डील को डिले करने का मतलब है डील को मैच्योर होने से रोक देना। इंस्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इनिशियल लीड जो आपके पास है उनको इंफॉर्मेशन शेयर करें। कभी ना कहें कि मैं यहां हूं, मैं वहां हूं, मैं बाद में बात करता हूं, मैं कल करता हूं। In case of rare emergency try to be in touch as soon as possible. Mid of the funnel, अभी तक उस व्यक्ति ने इंक्वायरी दी और आपने उसको फॉलो करना शुरू किया। मिड ऑफ द funnel का मतलब है जैसे ही सामने वाले व्यक्ति इंटरेस्ट शो करे तो उसके टच में लगातार बने रहना। अभी तो उसने इनकी इंफॉर्मेशन डाली थी, इंक्वायरी डाली थी, आपने रेगुलर फॉलो किया उसको, और जब उसको जरूरत पड़ी तब आपने इग्नोर कर दिया। वो सबसे इनिशियल स्टेज होती है जहां पर हम मिड ऑफ द funnel में फोकस करते हैं nurturing lead and building relationship to provide more and more information, ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन उसका शेयर करें। नेक्स्ट, कंटेंट स्ट्रेटेजी क्या कहती है कि हम सारे तरह के कंटेंट उसको रेगुलर शेयर करें। बॉटम ऑफ द funnel, अब यहां पर ना फाइनल स्टेज आ जाती है हमारी। फाइनल स्टेज का मतलब हमें डील्स को मैच्योर करना है, और मैच्योर करने का मतलब है मीट और greet as soon as possible. जितनी जल्दी हो सके ना वो मीटिंग फिक्सअप करें, क्योंकि यदि आप नहीं तो कोई और। फाइन, जिस व्यक्ति को जिस चीज की जरूरत है उसको वो नहीं मिला तो कोई और देगा। वो कहते हैं जिंदगी एक बस स्टैंड की तरह आप खड़े तो रहोगे, तो क्या होगा, जिंदगी एक अपॉर्चुनिटी भी है, हम खड़े ही तो रहेंगे तो बस भी तो रोज आती जाती रहेंगी। तो, तो आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप बस स्टैंड को किस रूप में देख रहे हैं। Bus stand is a great opportunity जहां हर पांच मिनट बाद दूसरी बस आ जाएगी। तो बायर और सेलर दोनों पर लागू होती है। फाइन, जैसे आपको हजारों ग्राहक मिलेंगे वैसे उनको हजारों सप्लायर मिलेंगे, पर कौन किससे मिलेगा ये डिसाइड करना ईश्वर का काम है, पर उसको करने के लिए जो प्रक्रिया है वो हमारे हाथ में है। फाइन, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके बाद कंटेंट स्ट्रेटेजी में आ गया आपका प्राइसिंग, आपकी डिटेलिंग, आपका प्राइस लिस्ट, आपकी क्वांटिटी, आपका डिस्काउंटिंग स्ट्रक्चर, ये सारी चीजें। And try to make more and more meeting with your client. Fine, और कई बार क्या होता है, the people are not expert in closing the deal. मैंने बहुत सारे लोगों को देखा सब कुछ बता देंगे, पूरी राम कहानी, क्या product information, discount structure, payment structure, deal close करने में वो ढीले हो जाते हैं। और राइट बंदा पता है क्या, आप इंडिया मार्ट वाले को बुला लो, उठ के नहीं जाएगा। इसका मतलब एक स्ट्रेटेजी है कि टाइम, गिव योर टाइम, पकड़ के बैठ जाते हैं। तो हमें क्या करना है, फोकस करना है कि हमारे पास मीटिंग जो है वो मैच्योरिटी तक पहुंचे, और मैच्योरिटी का सीधा सिद्धांत है। तो हम क्या करते हैं, एक ऑर्डर फॉर्म हमने बना रखा है, भरना शुरू कर दो, नाम, डेट, डिटेल, सब भर लो उसमें पूरी और साइन करा लो। कहने का मतलब, मेरा जो कहने का पर्पस क्या है पता है क्या, इसका एग्जाम्पल कि try to close the deal, चाहे फॉर्म भर के, कोई साइनिंग अमाउंट लेके, कोई एक आईडी लेकर, कोई कैश लेकर, पेटीएम लेकर, यूपीआई लेकर, कुछ भी लेकर, कोई भी एक साइनिंग अमाउंट लेकर डील क्लोज कर लो। वो यूपी में कहावत बोलते हैं कि भाई बाजार उठ गया ना फिर पता नहीं लगेगा कब, हफ्ते का बाजार नहीं हर सोमवार मिलेगा यहां पर, ये तो बरसात के मौसम का बाजार है, कब लगेगा पता नहीं है। तो ये बात सोच के चलनी चाहिए कि जो डील मेरी है अगर मैं बैठा हूं तो क्लोजिंग करके ही जाऊंगा। मतलब जितने प्रयास हों, cash, cheque, Paytm, online, UPI, PDC,
छोड़ना है नहीं।
और कुछ नहीं हुआ तो चलो फॉर्म वॉर्म पूरा भर भरा के अगर मान लो सब सारे हथियार डाल दिए, उसके बाद भी साइन वाइन करा लो, एक आईडी प्रूफ लगा लो, फाइन। तो या कोई पुराना बिल, बिल की कॉपी लगा दो सर एक, उससे क्या होगा आपका जीएसटी नंबर वगैरह है, जब तक मैं बाकी प्रोसेस करवाऊं। यही तो होता है जहां डील बीच में लटक जाती है कि जब तक मैं आपका वो डीलर अकाउंट खुलवाता हूं सर, वो जीएसटी नंबर वगैरह, हर आदमी जीएसटी नंबर किसी को ऐसे ही नहीं दे देता, वो तो अब हो गया कि बाहर शॉप पे लिखना पड़ता है, उसके बावजूद भी देता नहीं है अपने हाथ से लिख के कोई जीएसटी नंबर। कह दो ना पेपर पे लिख दो जीएसटी नंबर, लिखेगा नहीं बंदा, जबकि बाहर बोर्ड लगा रखा है जीएसटी नंबर का, आदमी वहां से भी तो नोट कर सकता है। लेकिन एक साइकोलॉजी होती है कि यार मैंने तो जीएसटी नंबर भी दे दिया, फर्म बिलिंग नेम भी दे दिया, या बैंक डिटेल ले लेते हैं, हम किसी के बैंक से थोड़ी निकाल सकते हैं पैसे, लेकिन ह्यूमन साइकोलॉजी को ब्रेक करना बड़ा इंपॉर्टेंट है।